हाई व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं Rumita and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज जो सीरीज़ मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ वो बहुत ही शानदार सीरीज़ है। ये एक कोरियन सीरीज़ है जो कि है द गेस्ट। ये आई थी 2018 में और आईएमडीबी पे इसकी रेटिंग 8.2 की है, जो मेरे हिसाब से एकदम जस्टिफाइड है। दोस्तों, जब आप इस सीरीज़ को एक बार देखना शुरू करेंगे तो आप इसे पूरा देखे बिना रुक नहीं पाएंगे, क्योंकि ये सीरीज़ है ही इतनी अच्छी। इसीलिए आज मैं आप सबके लिए Korean horror series the guest को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this series. शुरुआत में हम एक औरत को बीच पे देखते हैं जो पैम्फलेट्स बांट रही होती है, लेकिन कोई भी उन पैम्फलेट्स को नहीं लेता। यहाँ पे पीछे हम एक समुद्र को भी देखते हैं जहाँ हमें एक ईविल स्पिरिट के बारे में पता चलता है जो कि समुद्र से आती है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो औरत चाकू लेके उस लड़की पे हमला कर देती है जिसने उसका पैम्फलेट लेने से मना कर दिया था। अब कहानी यहाँ से 20 साल पहले जाती है जहाँ हम एक शमन फैमिली को देखते हैं और इनका घर समुद्र के पास ही था। यहाँ पे हम एक छोटे लड़के को देखते हैं जिसका नाम था हेवन प्यो, जो कि टीवी देख रहा होता है, लेकिन उसके पिता उसको डांटते हैं। तभी हम देखते हैं कि हेवन प्यो एक तरफ इशारा करता है, उसे एक मरे हुए की आत्मा दिखती है। हेवन प्यो आत्माओं को देख सकता है, लेकिन इस बात से उसका परिवार डरा हुआ था क्योंकि इससे उन पे खतरा हमेशा मंडराता रहेगा। ये बात उसके पिता को एकदम पसंद नहीं आती कि हेवन पियो बार बार बोलता है कि वो आत्माओं को देख सकता है। तभी उसकी माँ कहती है कि हेवन पियो को जो भी दिखे वो सिर्फ अपनी माँ को बताया करे। दोस्तों, हेवन पियो के परिवार में psychic पावर हेरिडिटी थी। इनके परिवार में कोई ना कोई ऐसा जरूर जन्म लेता है और इस बार ये पावर हेवन पियो को मिली है। अब हम देखते हैं कि गांव के लोग हवा और पानी के देवता के रिचुअल के लिए जाते हैं। यही एक आदमी हेवन पियो को बताता है कि एक आदमी गांव में आया था, लेकिन कोई नहीं जानता कि वो कहां से आया था और उसने गांव के लोगों को मार दिया था। गांव वालों में तब से ये अफवाह फैल गई थी कि वो आदमी पोजेस्ड है और जिसने उसे पोजेस किया था वो था पार्किल दो। गांव वालों ने उस पर एक्सॉर्सिज्म किया, लेकिन वो फेल हो गया। ये देख के वो आदमी बेकाबू हो गया और उसने खुद की ही आंख में चाकू मार लिया था, जिसके बाद वो ईस्ट सी में चला गया। वो मरा नहीं बल्कि पानी में कई दिनों तक तैरता रहा और वहीं से काफी वक्त तक गांव वालों को घूरता रहा। तब से ही गांव वाले कहते हैं कि पार्किल दो आ रहा है, जिसको ये गांव वाले गेस्ट कहते हैं। तभी वहाँ हेवन प्यो की माँ आती है और उस आदमी को ये कहानी सुनाने से रोक देती है। अब रात में हम रिचुअल होता हुआ देखते हैं ताकि हवा और पानी के देवता खुश हो सकें। इसके लिए वो लोग कुछ ऑफरिंग्स पानी में छोड़ देते हैं और तभी वोंगजिन फिसल के पानी में गिर जाता है और उसको कोई पानी के अंदर खींचने लगता है। तभी वहाँ अचानक से एक औरत कांपने लगती है जो कहती है कि वो आ रहा है। इन लोगों ने वोंगजिन को तो बचा लिया था, लेकिन उसका बर्ताव बड़ा अजीब हो गया था। वह अपनी ही गर्दन को बार बार खुजला रहा था जिससे खून आने लगा था।
और अचानक से वो चाकू लेके हेवन प्यो के दादाजी के पेट में मार देता है। ये देख के बाकी लोग उसे रोकने की कोशिश करते हैं। तभी सबकी नजर उसकी राइट आंख पे पड़ती है जो पूरी तरह काली हो गई थी, जिसका मतलब था कि वो पोजेस्ड हो गया है। पोजेस्ड होते ही उसके पास इतनी ताकत आ गई थी कि कोई भी उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। तभी हेवन प्यो की दादी वोंग जिन से चाकू नीचे रखने को कहती है, लेकिन वोंग जिन अपनी राइट आंख में वो चाकू मार लेता है और तभी वहाँ हेवन प्यो आता है, जिसको देख के वोंग जिन जोर से चिल्लाता है और वहीं बेहोश हो जाता है। अब हम देखते हैं कि हेवन प्यो बीमार पड़ गया था। डॉक्टरों के हिसाब से वो बिल्कुल नॉर्मल था, लेकिन हेवन प्यो को अपनी एक आंख से दिख नहीं रहा था। हेवन प्यो को दीवार के एक कोने में कुछ नजर आता है। यहाँ हेवन प्यो बताता है कि कोई उससे कह रहा है कि वो किसी को कुछ ना बताए वरना वो इविल स्पिरिट सबको मार देगी। उसी रात हम देखते हैं कि हेवन प्यो अपनी माँ के पास नहीं था। हेवन प्यो को अपने पास ना देख के उसकी माँ उसको ढूंढने के लिए निकल जाती है और ढूंढते ढूंढते समंदर के पास पहुंच जाती है। वो उसका नाम पुकार के उसे बुला रही थी और हेवन प्यो छुप के ये सब कुछ देख रहा था, लेकिन वो सामने नहीं आता। अगली सुबह उसकी माँ की लाश समुंदर में मिलती है और कुछ समय बाद दादी की लाश पेड़ पे लटकी मिलती है। और इससे हमें यहाँ ये पता चलता है कि अब एक एक करके मौतों का सिलसिला शुरू हो चुका है और उस शैतान ने अब हेवन प्यो को पोजेस कर लिया है। अब एक शमन औरत हेवन प्यो पे रिचुअल परफॉर्म करती है। इसी बीच हेवन प्यो उस औरत को घूर के देखता है और उस औरत के मुंह से अचानक खून आने लगता है। वो औरत हेवन प्यो के पिता से कहती है कि हेवन प्यो किसी ताकतवर शैतान के कब्जे में है, अगर हेवन प्यो को नहीं मारा तो वो बाकी लोगों को मार देगा। ये इविल स्पिरिट दूसरी छोटी इविल स्पिरिट को कंट्रोल करती है और हेवन प्यो जिससे पोजेस्ड है वो इन सारी स्पिरिट का मास्टर है। ये उन छोटी स्पिरिट से कमजोर लोगों को पोजेस करवाता है। वो औरत हेवन प्यो को चाकू से मारने की कोशिश करती है लेकिन नहीं मार पाती। अगले दिन हेवन प्यो के घर दो प्रीस्ट आते हैं जो थे फादर यांग और फादर चोई। वो देखते हैं कि हेवन प्यो के पूरे शरीर पे घाव थे, पर उन्हें हेवन प्यो के पोजेस होने का कोई भी सबूत नहीं मिला था। वो ना तो क्रॉस पे और ना ही बाइबल पे रिएक्ट कर रहा था। जाने से पहले फादर चोई उसे अपना एड्रेस देते हैं और कहते हैं कि अगर हेवन प्यो कुछ भी बताना चाहता है तो वो उनके पास आ सकता है। जाते वक्त हेवन प्यो उनका हाथ पकड़ लेता है और फादर चोई के कान में कुछ कहता है। अब फादर चोई की तबीयत भी खराब होने लगी थी। हम देखते हैं कि फादर चोई अपने पिता से अपने भाई के बारे में पूछते हैं जो था यून, जो थोड़ी ही देर बाद हमें उसी रूम में खेलता नजर आता है। और अब फादर चोई पोजेस्ड हो गए थे और उन्होंने अपनी पूरी फैमिली को मार डाला था। इधर हेवन पियो अपने परिवार को बताता है कि वो दोनों आंखों से देख सकता है। दोस्तों, इसका मतलब साफ है कि उस इविल स्पिरिट ने अब हेवन पियो को छोड़ दिया है और फादर चोई को पोजेस कर लिया है। पर हेवन पियो के पिता उस पर विश्वास नहीं करते क्योंकि शमन ने कहा था कि उस पर इविल स्पिरिट का कब्जा है और हेवन पियो के पिता उसे मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसके दादाजी उसको बचा लेते हैं और हेवन पियो वहां से भाग जाता है। और हेवन पियो चोई के घर पहुंच गया था। तभी सामने से एक औरत अपनी बेटी के साथ कार में आ रही थी जो कि पुलिस ऑफिसर थी। वो औरत हेवन पियो से पूछती है कि वो यहाँ क्या कर रहा है, जिस पे हेवन पियो फादर चोई के घर की तरफ इशारा करता है और वो पुलिस ऑफिसर चोई के घर की तरफ जाती है।
अंदर जाने पे उसे चोई की फैमिली की लाशें मिलती हैं। अब यह ऑफिसर यून को बचाने की कोशिश करती है, जो कि फादर चोई का छोटा भाई है। तभी पीछे से चोई आके उस लेडी को मार देता है, लेकिन इस लेडी ने पहले ही अपनी पुलिस फोर्स को बुलवा लिया था। अब 10 साल बीत चुके हैं और हेवन पियो एक कैब ड्राइवर है और वो अब भी फादर चोई को ढूंढ रहा था। हेवन पियो युकवोंग शमन के पास जाता है, जो कि उसके अंकल की तरह हैं, जो रिचुअल्स और एक्सोर्सिज्म करना जानते हैं। अब हेवन पियो को एक विजन आता है जिसमें उसे एक लाश दिखती है और कोई उस लाश को खींच के ले जा रहा था। अब हेवन पियो नेट पे उस जगह को सर्च करता है जो उसे विजन में दिखी थी और वो जगह उसको मिल जाती है और हेवन पियो वहाँ पहुँच गया था, जहाँ वो एक लाश को देखता है और मदद के लिए वहीं के एक आदमी को पुलिस बुलाने को कहता है। हेवन पियो बचपन से ही psychic था और वो अपने विजन्स के थ्रू होने वाले इंसिडेंट्स को देख सकता है। उस आदमी ने पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया था और यहाँ हम पुलिस ऑफिसर कंग योंग को देखते हैं। यहाँ हमें पता लगता है कि उस आदमी की ज्यादा खून बहने की वजह से मौत हो गई थी, लेकिन वहाँ पानी सूखा हुआ था, लेकिन फिर भी वो लाश भीगी हुई थी। वहीं पुलिस को एक कार भी मिलती है जिससे उन्हें पता लगता है कि जिस आदमी की मौत हुई है वो सफाई कंपनी का मालिक है। अब कंग योंग उस कंपनी में जाती है जहाँ उसे पता लगता है कि ये लोग सफाई का काम करते हैं और वहाँ का एक वर्कर कंग को बताता है कि उनका एक वर्कर सफाई करते हुए घायल हो गया था। वो वर्कर कंग योंग को ये भी बताता है कि इसी केस के बारे में पूछने के लिए हेवन प्यो नाम का एक आदमी यहाँ आया था। हम देखते हैं कि हेवन प्यो उस घायल वर्कर के घर में जाता है और ये वर्कर था किम योंगसू। यहाँ हेवन प्यो को पता लगता है कि योंगसू पैरालाइज्ड है क्योंकि उसका ब्रेन डैमेज हो चुका है। अब हेवन प्यो योंगसो को फादर चोई की फोटो दिखाता है और उसे पूछता है कि क्या वो फादर को जानता है। फादर की फोटो देखते ही योंगसो अपना आपा खो देता है। हेवन प्यो उसकी वाइफ को अपना नंबर देता है और कहता है कि जब अगली बार उसका पति फिर से ऐसा रिएक्ट करे तो वो उसे कॉल करे। अब कंग योंग हेवन प्यो को पुलिस स्टेशन ले जाती है और उसे पूछती है कि वो क्राइम सीन पे क्या कर रहा था। तब हेवन प्यो उसे बताता है कि उसके पास psychic एबिलिटी है। कल रात उसने एक विजन देखा था कि कातिल ने उस बॉडी को ड्रेनेज सिस्टम में फेंक दिया, लेकिन कंग योंग उस पर बिलीव नहीं करती। इधर हमें योंगसो के घर का सीन दिखाया जाता है जहां उसकी पत्नी अपने पति के जूते कीचड़ में सने हुए देखती है, लेकिन वो तो पैरालाइज था तो जूते कीचड़ में कैसे सने। हम देखते हैं कि योंगसो ने अपने हाथों को भी काट लिया था। उसकी वाइफ अब काम पे जाने वाली थी। जैसे ही उसकी पत्नी काम पे जाने लगती है, योंगसो जो कि बोल नहीं सकता था वो बोलने लगता है। इधर हेवन प्यो को विजन में योंगसो की बेटी दिखती है जो कि खतरे में लग रही थी। तभी कंग योंग का सीनियर आके हेवन प्यो को बोलता है कि वो जा सकता है। ये विजन देखने के बाद हेवन प्यो सीधे योंगसू के घर पहुंचता है जहां उसे कंग योंग भी मिलती है। और अब ये दोनों ही घर के अंदर जाते हैं और देखते हैं कि वो घर खून से सना हुआ था। वहाँ इन्हें योंगसो की पत्नी की लाश मिलती है, लेकिन वो खुद और उसकी बेटी गायब थे। तभी ये लोग बाहर आते हैं और सामने योंगसो को खड़ा पाते हैं जो कि चल नहीं सकता था।
अब ये दोनों दौड़ के उसका पीछा करते हैं, लेकिन वो आदमी इन पे हमला करने की कोशिश करता है। यहाँ योंगसो बताता है कि उसी ने अपनी पत्नी और बॉस को मार डाला है और अब उसने अपनी बेटी को कहीं छुपा दिया है और वो कुछ ही देर में मर जाएगी। दरअसल योंगसो पे हावी आत्मा ने उससे ये सब करवाया था और हम देखते हैं कि योंगसो थोड़ी देर बाद नॉर्मल हो जाता है और वो अब चल नहीं सकता था। हेवन प्यो योंगसो को उठा लेता है और दरवाजा बंद कर देता है और योंगसो को लेके चला जाता है, लेकिन कंग योंग वहीं बंद हो जाती है। हेवन प्यो उस आदमी को अपने अंकल यानी युक वोंग के यहाँ ले जाता है। हेवन प्यो को लगता है कि उस आदमी को पार्किल दो ने पोजेस किया है, वही इविल स्पिरिट जिसकी कहानी उसने अपने गांव वाले से सुनी थी और इस वक्त उस आदमी का एक्सॉर्सिज्म होना जरूरी है। युक वोंग जानता था कि हेवन प्यो ऐसा कुछ ना कुछ जरूर करेगा, इसीलिए उसने दो प्रीस्ट को बुलवा लिया था और ये दो प्रीस्ट थे फादर हन और फादर मैथ्यू। लेकिन हेवन प्यो को प्रीस्ट पे भरोसा नहीं था क्योंकि बचपन में भी फादर यंग ने कह दिया था कि हेवन प्यो एकदम ठीक है। अब प्रीस्ट पूछते हैं कि योंगसो क्या वाकई में पोजेस्ड है, जिस पे हेवन प्यो उन्हें सारी बात बताता है और प्रीस्ट हेवन प्यो को बाहर जाने के लिए कहते हैं ताकि वो पता लगा सकें कि योंगसो वाकई में पोजेस्ड है भी या नहीं। इसके बाद हम योंगसो को उठता देखते हैं और वो फादर यंग का गला पकड़ लेता है। ये देखते ही ये सारे लोग उसके हाथ पैर बांध देते हैं और हेवन प्यो को बाहर जाने के लिए कहते हैं, लेकिन हेवन प्यो कहता है कि उसे इस आदमी से कुछ सवाल पूछने हैं और इसी बात को लेके हेवन प्यो और फादर मैथ्यू में बहस हो जाती है। युक वोंग हेवन प्यो को बाहर ले जाता है और अब दोनों फादर एक्सॉर्सिज्म परफॉर्म करते हैं। तभी योंगसो फादर हन की बेटी के पास्ट की याद दिलाता है, जिससे फादर कमजोर पड़ जाते हैं, लेकिन मैथ्यू उन्हें संभालता है। फादर हन मैथ्यू से बाहर जाने को कहते हैं और मैथ्यू बाहर चला जाता है। तभी वहाँ कंग योंग आ जाती है तो हेवन प्यो उसे बताता है कि वो आदमी पोजेस्ड है, लेकिन कंग योंग उसकी बात नहीं मानती। तभी हम फादर हन को बाहर आता देखते हैं जो बताते हैं कि एक्सॉर्सिज्म पूरा हो गया और अब वो आदमी ठीक है। उसके बाद दोनों फादर चले जाते हैं और इधर कंग योंग योंगसो को अपने कार में बैठा के ले जा रही थी। जब योंगसो हेवन प्यो को देख के वही बातें दोहराता है जो हेवन प्यो ने उसकी बेटी से कही थी और यहाँ हेवन प्यो समझ जाता है कि वो आदमी अभी भी पोजेस्ड है। इधर फादर हन मैथ्यू को बताते हैं कि वो स्पिरिट बहुत ताकतवर है और उसे डील करना उनके बस की बात नहीं है और वो मैथ्यू को भी इससे दूर रहने के लिए कहते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि फादर हन सड़क के बीचों बीच चले जाते हैं और ट्रक से टक्कर होने की वजह से उनकी मौत हो जाती है। इधर हम देखते हैं कि कंग योंग योंगसो को पुलिस स्टेशन ले आई थी और वो उससे पूछताछ करने लगती है। जब हम देखते हैं कि योंगसो पानी की पूरी बोतल पी जाता है। योंगसो कुछ बताने की कोशिश करता है, लेकिन वो इविल स्पिरिट उस पर वापस हावी हो जाती है और इन लोगों को बताती है कि वो समुद्र से आया है। जिसके बाद हम योंगसो को चिल्लाता देखते हैं पार किल दो, और वो अपनी राइट आंख फोड़ लेता है। इसके बाद पुलिस स्टेशन में हेवन पियो को एक विजन आता है और इस बार उसे योंगसो की बेटी का विजन आता है जो बेसमेंट में बंद थी। वो कंग योंग को ये बात बताता है। वो बताता है कि जो भी पार्क दो के जरिए मर जाता है या उससे रिलेटेड होता है, उन सभी को समुद्र के पानी में डुबा दिया गया था और पार्क दो जिन्हें भी पोजेस करता है वो सारे ही अपनी राइट आंख को फोड़ लेते हैं। हेवन प्यो कंग को एक फाइल दिखाता है जिसमें पिछले चार सालों में फिर से हुए केसेस के आर्टिकल्स रखे थे।
अब कंग भी योंगसो की बेटी को ढूंढने में मदद करती है। इसके बाद कंग योंग हेवन प्यो को उस आदमी के पास ले जाती है। हेवन प्यो योंगसो से उसकी बेटी के बारे में पूछता है। तभी योंगसो के अंदर की इविल स्पिरिट से हमें पता लगता है कि जब योंगसो पैरालाइज हुआ उसके बाद उसे लगने लगा था कि वो अपने परिवार पे सिर्फ एक बोझ है और वो अपने परिवार को आज़ाद करना चाहता था, इसीलिए वो अपनी पूरी फैमिली को मारना चाहता था। यहाँ इस इविल स्पिरिट के जरिए हेवन प्यो को ये भी पता लगता है कि फादर चोई का छोटा भाई बच गया था जो कि अब बड़ा हो चुका है और वो हेवन प्यो की ही एज का है। अब हेवन प्यो अपने अंकल युक वोंग को लेके आता है ताकि वो एक्सॉर्सिज्म परफॉर्म कर सकें। युक वोंग एक्सॉर्सिज्म परफॉर्म करता है लेकिन उसके मुंह से खून आने लगता है और वो एक्सॉर्सिज्म रोक देता है। तभी हम वहाँ फादर मैथ्यू को आता देखते हैं। ये लोग योंगसो को मैथ्यू के साथ छोड़ के योंगसो के घर जाते हैं। योंगसो के घर पे पहुंचने पे हेवन प्यो को विजन में दिखता है कि योंगसो ने अपनी पत्नी को कैसे मारा था, क्योंकि वो एक विजन देख रहा था इसलिए उसे एहसास नहीं था कि वो असलियत में क्या कर रहा है। उसने कंग का गला पकड़ रखा था लेकिन कंग अपने आप को छुड़वा लेती है और हेवन प्यो वापस अपने होश में आता है। दोस्तों जब भी हेवन प्यो अपना विजन देखता है तो वो उन्हीं घटनाओं को दोहराता है जो कि विजन में उसे दिख रही होती हैं। इधर मैथ्यू योंगसो पे एक्सॉर्सिज्म परफॉर्म करता है क्योंकि वो इविल स्पिरिट इतनी ताकतवर थी, इसीलिए मैथ्यू योंगसो पे बैठ के एक्सॉर्सिज्म करता है और वो उससे उसकी बेटी के बारे में पूछता है। तब योंगसो मैथ्यू को मारने की कोशिश करता है और उसके कान में कहता है कि क्या मुझे उसे मार देना चाहिए, जो भी उसके करीब रहेगा वो मर जाएगा क्योंकि वो हम में से ही एक है। आखिर योंगसो किसकी बात कर रहा है ये हमें सीरीज में आगे पता लगेगा, सो इस सीरीज को एंड तक जरूर देखिएगा। मैथ्यू अपने आप को छुड़वा के वापस एक्सॉर्सिज्म करता है और योंगसो के अंदर की इविल स्पिरिट से पूछता है कि तुम्हारा मास्टर कौन है और योंगसो बोलता है पार्किल दो। ये कहते ही हॉस्पिटल की लाइट्स फ्लिकर होना शुरू हो जाती हैं और हम मैथ्यू के पीछे पार्किल दो को खड़ा देखते हैं। इधर योंगसो के घर पे हेवन प्यो और कंग को एक मरा हुआ कौवा मिलता है जिसे ये दोनों जला देते हैं। और इधर हॉस्पिटल में मैथ्यू की नाक से खून आने लगता है लेकिन ये सिर्फ उसका वहम था। अब मैथ्यू योंगसो के माथे पे होली स्कार्फ रखता है और प्रेयर्स पढ़ता है। तभी वो इविल स्पिरिट उसे छोड़ देती है और हम देखते हैं कि योंगसो के मुंह से पानी निकलने लगता है। दोस्तों इस सीन को बहुत ही शानदार तरीके से दिखाया गया है। इसके बाद हमें पता लगता है कि अब योंगसो आजाद था। उधर हेवन प्यो और कंग को योंगसो की बेटी मिल जाती है जिसको योंगसो ने बेसमेंट में बंद कर दिया था और ये दोनों उसको छुड़वा लेते हैं और बस ये एपिसोड यहीं एंड हो जाता है। तो दोस्तों ये था मेरा explanation Korean horror series the guest का एपिसोड वन और टू को लेके। उम्मीद करती हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। आगे इस सीरीज में और बहुत से राज खुलने वाले हैं जो आपने कभी एक्सपेक्ट नहीं किए होंगे, तो मेरे साथ इस सीरीज को देखते रहिएगा एंड I am sure ये आपकी फेवरेट सीरीज की लिस्ट में शुमार हो जाएगी एंड I am sure कि ये आपकी फेवरेट सीरीज की लिस्ट में ज़रूर आएगी। तो दोस्तों मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love and yes, do wait for the next video. Bye.